Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्लास 11 का जो बायोलॉजी में क्या सिलेबस रिडक्शन हुआ है, वो मैं डायरेक्टली आपको बायोलॉजी की बुक में टिक मार्क लगवा दूंगी कि कौन सा चैप्टर आपका रिमूव हो गया है, कौन से चैप्टर में से कौन सा पोर्शन अब आपको नहीं पढ़ना है 2021 के एग्जाम के लिए। तो फटाफट से आपको अपनी ncert की बुक निकाल लेनी है और निशान लगाना है कि इस बार सिलेबस में कितना परसेंट रिडक्शन हुआ है, वो आपको पता होना चाहिए। लगभग 30% रिडक्शन जो है सिलेबस में कर दिया गया है कोरोना पेंडेमिक के कारण। तो वो क्या-क्या चीज़ें हैं जो सिलेबस में से अब आपको नहीं पढ़नी है, जिनसे कि आपके एग्जाम में क्वेश्चंस नहीं आएंगे, वो मैं आपको बता देना चाहती हूँ। और एकदम अच्छे ढंग से ये पर्टिकुलर वीडियो अगर आप लास्ट तक देख लेते हैं तो आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि आपकी एग्जाम में आपको एग्जाम के लिए बेसिकली क्या-क्या चीज़ें पढ़ के जानी है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगी कि कौन सा ऐसा चैप्टर है जो कम्प्लीटली रिमूव कर दिया गया है। मीन्स जो वो वाले चैप्टर जो कि आपको कतई नहीं पढ़ने हैं, उसकी एक लाइन तक भी नहीं पढ़नी है। वो जो आपका चैप्टर है, काफ़ी जो कठिन कठिन वाले चैप्टर हुआ करते थे, जो बच्चों को बहुत कंफ्यूजिंग लगते थे, वो चैप्टर जो है हटा दिया गया है आपका सिलेबस से। तो उसमें आपके इंक्लूडेड है फर्स्टली जो चैप्टर सिक्स है वो अब आपको कतई नहीं पढ़ना है। Chapter six anatomy of flowering plant, ये कम्प्लीटली आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है। वहीं अगर हम बात करें चैप्टर नंबर इलेवेंथ की, जो कि काफ़ी लेंदी चैप्टर था, इतनी सारी कंफ्यूजिंग इसमें टर्म्स थे, वाटर पोटेंशियल, सॉल्यूट पोटेंशियल, जो बच्चों को बहुत कंफ्यूजिंग लगते थे, वो अब आपके सिलेबस में नहीं है। कम्प्लीटली चैप्टर नंबर इलेवेंथ को हटा दिया गया है आपके सिलेबस से। वहीं अगर बात की जाए चैप्टर नंबर ट्वेल्थ की, मिनरल न्यूट्रिशन, जो कि बच्चों को काफ़ी ख़राब लगता था, एक एक मिनरल के क्या इंपॉर्टेंस है, क्या फंक्शन है, वो याद करना पड़ता था बच्चों को और उसके लिए काफ़ी उन्हें दिक्कतें सहनी पड़ती थी। तो ये जो चैप्टर है वो आपके सिलेबस से अब रिमूव कर दिया गया है। मिनरल न्यूट्रिशन में अब आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। वहीं अगर बात की जाए चैप्टर नंबर 16 की, जो काफ़ी बेसिक चैप्टर था, क्योंकि बचपन से ही आप डाइजेशन के बारे में, ह्यूमन, अ, डाइजेशन में, अ, कैसे होता है, ये सारा कुछ आप ऑलरेडी जानते हैं, लेकिन ये चैप्टर कम्प्लीटली अब आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है, क्योंकि इसके बारे में आप ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन आपको, अ, आती है, तो इसलिए सिलेबस में से अगर ये चैप्टर हट भी गया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम चैप्टर वाइज बात करेंगे कि चैप्टर वाइज कुछ हटा है, कौन-कौन से चैप्टर में क्या-क्या पोर्शन हटा दिया गया है, कितना पोर्शन आपको पढ़ना है, उसके बारे में हम आगे डिस्कस करते हैं चैप्टर वाइज। तो फटाफट से हम चलेंगे अपने चैप्टर नंबर फर्स्ट की तरफ। तो यहाँ पर हम अपने चैप्टर नंबर फर्स्ट की तरफ पहुँच चुके हैं, द लिविंग वर्ल्ड। तो उसमें आपको कौन-कौन सी चीज़ें नहीं पढ़नी है वो मैं आपको बता देना चाहती हूँ। तो व्हाट इज़ लिविंग, ये सारा कुछ तो आपको पढ़ना ही है, इसको आपको पढ़ना पड़ेगा कि लिविंग किसे कहते हैं, लिविंग के अपने क्या कैरेक्टर होते हैं, diversity in the living world, ये वाला जो पैरा है यहीं से आपको जो है आपको पढ़ना बंद कर देना है, क्योंकि यहीं से आपकी जो है टेक्सोनॉमी स्टार्ट हो जाती है। टेक्सोनॉमी एंड सिस्टमेटिक्स आपके पूरे सिलेबस से हटा दिया गया है। तो ये जो 1.2 वाला diversity in the living world, ये वाली चीज़ें आपको पूरा नहीं पढ़ना है। फिर ये आगे भी आपको नहीं पढ़ना है, ये भी नहीं पढ़ना है, कुछ भी आपको ये सारा कुछ नहीं पढ़ना है। टेक्सोनॉमिकल कैटेगरीज वाला जो ये पूरा पैरा है जो चलते जा रहा है, उनमें से आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, ये सारा कुछ हटा दिया गया है। Species, genus, family, order, class, phylum, ये कुछ भी आपको नहीं पढ़ना है। उसी के साथ ही जो टेक्सोनॉमिकल एड्स हैं, चाहे हर्बेरियम है चाहे जो भी है, ये सब कुछ आपको नहीं पढ़ना, ना हर्बेरियम, ना बोटेनिकल गार्डन, ना म्यूजियम, ये सारी चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है, ना तो जूलॉजिकल पार्क के बारे में पढ़ना है। कीज़ वगैरह जो कि आपको काफ़ी कंफ्यूज करते थे वो भी सिलेबस से हटा दिया गया है। ये मैनुअल और जो फ्लोरा मोनोग्राफ, ये इनमें से कुछ भी चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है, ठीक है। तो diversity in the living world के आगे जितना भी था सब कुछ हटा दिया गया इस चैप्टर में से। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। Got it. अब जो चीज़ें हटा दी गई हैं उसके अकॉर्डिंग जो है एक्सरसाइज का कौन-कौन सा क्वेश्चन आपको नहीं करना है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो नेक्स्ट जो वीडियो है मैं इस बात की डालूंगी कि क्लास 11th में से जो है कौन-कौन से आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो उसमें वो चीज़ मैं आपको कवर करा दूंगी। अभी सिर्फ हम जो है कंटेंट की बात करेंगे। तो अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। बच्चों अगर बात की जाए चैप्टर सेकंड की, तो चैप्टर सेकंड में आपको जो है कुछ भी रिडक्शन नहीं हुआ है, पूरा का पूरा चैप्टर एज it is रखा हुआ है सिलेबस में, पूरा का पूरा चैप्टर जो है आपको पढ़ के जाना है, ये मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ। तो I hope आपको समझ में आ गया है। It's means कि चैप्टर सेकंड में कोई सारे के सारे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस आपको करने पड़ेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर नंबर थर्ड की तरफ। चैप्टर नंबर थर्ड की बात की जाए प्लांट किंगडम, तो इसमें से जो है ये सारा कुछ आपको पढ़ना है, जितना भी एल्गी है ये सारी चीज़ें जो चल रही हैं वो सब कुछ आपको पढ़ते हुए चलना है। क्लोरोफाइसी, फायोफाइसी, रोडोफाइसी, ये सब कुछ आप पढ़ेंगे। वो पोर्शन जो कि आपके सिलेबस से हटा दिया गया है उसके बारे में हम आगे जाके बात करते हैं, क्योंकि ये सारा कुछ तो आपको पढ़ना ही है। ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट सब कुछ आपको पढ़ना है। और इसी के साथ ही आपको जिम्नोस्पर्म भी पढ़ना पड़ेगा। जो चीज़ आपके सिलेबस से हटाई गई है वो है आपका एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म के बारे में अब आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, एक भी वर्ड आप नहीं पढ़ेंगे कि एंजियोस्पर्म में कैसे सब कुछ होता है। इसके अलावा अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन जो कि आप लोगों को बहुत ही कठिन लगता था, ख़राब लगता था, समझ में नहीं आता था, वो जो है अब आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, कम्प्लीटली रिमूव कर दिया गया है। तो इनमें से हैप्लोडिप्लॉन्टिक ये सारा कुछ पैरा और ये जो पैरा है इनमें से कुछ भी इतना कुछ नहीं पढ़ना है आपको। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा कि आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है और क्या-क्या चीज़ें नहीं पढ़नी है। यहाँ पर बढ़ चुके हैं हम अपने चैप्टर नंबर फोर्थ की तरफ। चैप्टर नंबर फोर्थ में कोई भी चीज़ आपकी नहीं रिमूव की गई है, आपको पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ना है, इसमें से एक वर्ड भी नहीं हटाया गया इवन सिलेबस से। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि इस चैप्टर में से आपको कुछ भी स्किप नहीं करना है। सारे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस आप लोग करेंगे, सब कुछ, सारे एग्जाम्पल्स, एवरीथिंग आपको एज it is पूरा चैप्टर पढ़ना है।
यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं अपने चैप्टर नंबर फिफ्थ की तरफ। इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें जो है आपके सिलेबस से हटा दी गई हैं वो मैं आपको बता देना चाहती हूँ। तो ना तो अब आपको रूट पढ़ना है, आप लोग बहुत ध्यान से सुनेंगे इस चैप्टर में कि आपको क्या-क्या चीज़ें नहीं पढ़नी है। रूट के बारे में बिल्कुल भी कुछ भी आपको नहीं पढ़ना। ये पूरा का पूरा जो पैरा चल रहा है, tap root system, fibrous root system, ये सब, ये सब चीज़ें आपके लिए बकवास हो चुकी हैं और ये सब चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है क्योंकि आपके सिलेबस में आपसे नहीं पूछी जाएगी। रूट के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ना, ना रीज़न ऑफ रूट, ना कुछ भी मॉडिफिकेशंस ऑफ रूट, कुछ भी, अ, मतलब आपको पढ़ना ही नहीं है। मैं क्या बताऊं आपको, इस मतलब मोस्टली चीज़ें हटा दी गई, सब कुछ हटा दिया गया है। स्टेम की बात करें, स्टेम के बारे में भी कुछ भी नहीं पढ़ना है, मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम, ये सारा कुछ जो ड्रामा था सब कुछ हटा दिया गया है। लीफ के बारे में जो है इस बार आपको कुछ भी पढ़ के नहीं जाना है 2021 एग्जाम्स के लिए। तो लीफ के बारे में आप बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे, चाहे उसकी विनेशन हो, चाहे टाइप्स ऑफ लीव्स हो, चाहे फाइलोटेक्सी हो, ये सारा कुछ लीव से रिलेटेड है जो कि आपको पढ़ना ही नहीं है। मॉडिफिकेशन ऑफ लीव सब कुछ हटा दिया गया आपके सिलेबस से। अगर बात की जाए इन्फ्लोरेसेंस को लेकर तो ये सारा कुछ लीफ का ही पार्ट है, तो वो भी आपको नहीं पढ़ के जाना है। लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पे फ्लावर को लेकर तो फ्लावर के बारे में आपको पढ़ के जाना है, फ्लावर आपके सिलेबस से नहीं हटाया गया है। फ्लावर के बारे में आप सारा कुछ पढ़ेंगे, एक्टिनोमॉर्फिक और ये hypogynous, parts of flower, calyx, corolla, ये सारा कुछ आपके सिलेबस में प्रेजेंट है। एस्टिवेशन भी आपको पढ़ना पड़ेगा और उसी के साथ ही जो है आपको एंड्रोशियम, गाइनोशियम, ये पूरा पूरा पढ़ना है। फ्रूट जो है आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, फ्रूट के बारे में अब आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा। सीड के बारे में आपको कतई नहीं पढ़ के जाना है क्योंकि सीड भी आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है, चाहे वो मोनोकॉट सीड वाला ही टॉपिक क्यों ना हो, पूरा का पूरा रिमूव कर दिया गया है। अगर यहाँ पे हम बात करें एक टिपिकल फ्लावरिंग प्लांट में, तो इसमें जो है आपकी जो फेवेसी फैमिली थी, जो फेवेसी फैमिली थी वो आपकी सिलेबस से रिमूव कर दी गई है। अब आपको फेवेसी फैमिली नहीं पढ़ना है। लेकिन अगर बात करें सोलेनेसी फैमिली तो ये आपको पढ़ना है, सोलेनेसी फैमिली तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। उसके साथ ही जो लिलिएसी फैमिली है वो भी आपको पढ़ना है एज it is जितना भी दे रखा है, ठीक है। तो I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि इस चैप्टर में से आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है। Got it? जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि चैप्टर नंबर सिक्स जो है आपका फुल्ली डिलीटेड हो गया है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले चैप्टर नंबर सेवन की कि चैप्टर नंबर सेवन में से क्या चीज़ें रिमूव कर दी गई हैं। तो चैप्टर नंबर सेवन में जो एनिमल टिश्यू वाला पोर्शन है ये सारा का सारा आपको पढ़ना है। एपिथेलियल टिश्यू ये सारा कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। कंपाउंड एपिथेलियम, कनेक्टिव टिश्यू, ये सारा कुछ आपके सिलेबस में एज it is रखा हुआ है। मसल्स टिश्यूज भी आपको पढ़ने ही पड़ेंगे, smooth muscles, cardiac muscles, neural tissue भी पढ़ना होगा। ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम के बारे में अब आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। अर्थवॉर्म बिल्कुल नहीं पढ़ना है। गॉट it? Earthworm के बारे में जरा सा भी आपको नहीं पढ़ना, चाहे उसकी एनाटॉमी है, चाहे जो भी दे रखी है चीज़ें, उस पर आपको ध्यान ही नहीं देना है। कॉकरोच के बारे में आपको इस बार नहीं पढ़ना, बच्चों को कॉकरोच को लेकर बहुत दिक्कत होती थी कि कॉकरोच के बारे में पढ़ना पड़ता था। कॉकरोच भी इस बार सिलेबस से हटा दिया गया है। एंड इवन अगर बात करें अर्थवॉर्म की, तो अर्थवॉर्म भी जो है और फ्रॉग दोनों ही सिलेबस से हटा दिए गए हैं, तीनों ही सिलेबस से हटा दिए गए हैं। ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम वाला टॉपिक मैंने आपको बता दिया है, सिलेबस से आपके रिमूव कर दिया गया है। तो यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं अपने चैप्टर नंबर एट की तरफ। चैप्टर नंबर एट में आपका कुछ भी बच्चों रिमूव नहीं किया गया है, सब कुछ आपको पढ़ना है, कोई भी लाइन, कोई भी वर्ड, इवन एक भी चीज़ नहीं हटाई गई, क्योंकि चैप्टर एट जो है वो बेसिस है बायोलॉजी का, तो ये पूरा का पूरा चैप्टर आपको पढ़ना पड़ेगा। चैप्टर नंबर नाइन से भी आपका कुछ भी जो है रिडक्शन नहीं किया गया है, पूरा का पूरा चैप्टर जो है आपको पढ़ना पड़ेगा। चैप्टर टेंथ में से भी आपका कोई भी पोर्शन नहीं हटाया गया सिलेबस से, पूरा का पूरा चैप्टर जो है आपको पढ़ना पड़ेगा। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ चैप्टर जो है वो फुल्ली आपके सिलेबस से डिलीट कर दिया गया है। तो थर्टीन चैप्टर पे हम पहुंच चुके हैं, जो कि है आपका फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट। इस पर्टिकुलर चैप्टर में से कोई भी चीज़ हटाई नहीं गई है, पूरा का पूरा चैप्टर एज इट इज आपको पढ़ना ही पड़ेगा। चैप्टर नंबर फोर्टीन में से भी आपका कुछ भी नहीं हटाया गया सिलेबस में से, तो ये आपको पूरा का पूरा पोर्शन भी पढ़ना है। चैप्टर नंबर फिफ्टीन में बहुत सी चीज़ें हटा दी गई हैं, तो मैं आपको वो क्लियर कर देना चाहती हूँ कि क्या-क्या चीज़ें अब आपको नहीं पढ़ के जानी है, तो इसके बारे में आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि प्लांट के ग्रोथ को लेकर, तो जो फेजेस होते हैं प्लांट ग्रोथ के फेजेस, ये वाला जो पोर्शन है आपको नहीं पढ़ना है, phases of growth of plants, क्योंकि ये आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। जो ग्रोथ रेट वाला जो ग्राफ था ये काफ़ी बच्चों को कठिन लगता था, तो ये भी अब आपके सिलेबस में नहीं बचा है और ये ग्राफ बच्चों को बहुत परेशान करता था, तो अब आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है कि आपको नहीं पढ़ना है। कंडीशन फॉर ग्रोथ वाला जो टॉपिक है वो भी आपको नहीं पढ़ना है। डिफ्रेंशिएशन, डी डिफ्रेंशिएशन और री डिफ्रेंशिएशन जो कि कंफ्यूजिंग था काफ़ी ज़्यादा, वो भी सिलेबस से हटा दिया गया है, आपके लिए काफ़ी खुशी की बात है। वहीं अगर हम बात करें sequence of the developmental process की, तो ये वाला जो टॉपिक है वो भी आपको नहीं पढ़ना है, ये सारा कुछ हटा दिया गया है। ये हेट्रोफिली, ये सब भी चीज़ें आपको फिर साथ में नहीं पढ़नी है ऑफकोर्स, ठीक है, क्योंकि कई बच्चों को लग रहा हो कि क्या वो पढ़ना है, तो नहीं, वो भी नहीं पढ़ना है आपको, ये आपको क्लियर होना चाहिए। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर जो है वो पूरा का पूरा आपको पढ़ना पड़ेगा, चाहे वो ऑक्सिन हो चाहे जिब्रालिन हो, सारा का सारा आपको इथाइलिन विथाइलिन सब पढ़ना है, ठीक है, सब पूरा का पूरा पढ़ना है। फोटो पीरियडिज्म जो है वो आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है, तो ये काफ़ी खुशी की बात है। और वर्नलाइजेशन भी आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है, तो ये टॉपिक भी आपको नहीं पढ़ना है। अब मेरे को उम्मीद है कि आपको सब कुछ समझ में आ रहा होगा। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर की तरफ।
चैप्टर नंबर 16 तो आपके सिलेबस से पूरा कम्प्लीटली डिलीटेड है, लेकिन चैप्टर नंबर 17 की अगर बात की जाए तो चैप्टर नंबर 17 से कुछ भी नहीं हटाया गया है, क्योंकि ह्यूमन फिजियोलॉजी का पोर्शन आपके लिए पढ़ना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आपके पास बायो है तो हो सकता है कि आप मेडिकल फील्ड में जाएँ और वहाँ पर ह्यूमन फिजियोलॉजी आपको अच्छे से आनी चाहिए। तो चैप्टर नंबर 17 में कोई रिडक्शन नहीं है, पूरा का पूरा चैप्टर आपको पढ़ के जाना है अपने एग्जाम्स के लिए। और ठीक इसी तरह से चैप्टर नंबर 18 में भी कोई रिडक्शन नहीं किया है सीबीएसई वालों ने, तो पूरा का पूरा चैप्टर आपको पढ़ के जाना है। चैप्टर 19 में भी कोई रिडक्शन नहीं है, तो पूरा का पूरा ये चैप्टर जो है आप लोग पढ़ लेंगे तो काफ़ी आपके लिए अच्छा रहेगा। चैप्टर नंबर 20 में काफ़ी चीज़ें रिमूव कर दी गई हैं, तो वो मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि टाइप ऑफ मूवमेंट वाला जो टॉपिक है वो आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है, तो इसके बारे में आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। इसके अलावा अगर हम बात करें आपके मसल्स के बारे में तो वो आपको पढ़ के जाना है, गॉट it. ये तो आप लोग अच्छे से पढ़ लेंगे, लेकिन जो स्केलेटल सिस्टम है और उसका जो फंक्शन है वो आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है, तो वो आपको नहीं पढ़ के जाना है। सबसे पहले मैं क्लियर कर देना चाहती हूँ कि यहाँ से जो है आपका स्केलेटल मसल्स के बारे में स्टार्ट है। ये जो let us examine वाला जो आपका पैरा है जहाँ से स्टार्ट है, यहाँ से आपको चीज़ें नहीं पढ़नी है, ठीक है। Let's us examine वाली जो वाला जो पॉइंट है वहाँ से आप स्टार्ट करेंगे और यहाँ से आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है। पूरा ये जो ड्रामा चल रहा है myofibrils, myosin, actin, I band, Y band, ये सब हटा दिया गया है बच्चों, आपको कुछ भी नहीं पढ़ना, कुछ भी नहीं। स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन की अगर हम बात करें तो वो भी आपको हटा दिया गया, क्योंकि स्केलेटल सिस्टम और उसका पूरा फंक्शन ही हटा दिया गया है। ये कुछ भी नहीं पढ़ना आपको, मैकेनिज्म ऑफ मसल्स कॉन्ट्रेक्शन वगैरह कुछ भी नहीं पढ़ना, सब कुछ आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है। ये सारी बकवास की बातें थी। स्केलेटल सिस्टम वाला जो टॉपिक है वो भी आपको नहीं पढ़ना है। स्केलेटल सिस्टम जो था वो आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है। वहीं अगर हम बात करिए पूरा का पूरा जो ड्रामा चल रहा है, अपेंडिकुलर स्केलेटन, लिम्स, ये सारा कुछ आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। वहीं अगर बात करें जॉइंट्स को लेकर तो जॉइंट भी आपको नहीं पढ़ना, जॉइंट भी आपके सिलेबस से सारा का सारा रिमूव कर दिया गया है। वहीं अगर बात करें डिसऑर्डर की तो डिसऑर्डर भी आपको चैप्टर में नहीं पढ़ना है, सारे के सारे डिसऑर्डर जो हैं वो आपके चैप्टर से रिमूव कर दिए गए हैं। यहाँ पे बच्चों एक प्रॉब्लम हो गई है, स्केलेटल सिस्टम जो है वो आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, लेकिन ये जो अगर हम बात करें यहाँ पे स्केलेटल मसल्स की, तो स्केलेटल मसल्स जो हैं वो आपके सिलेबस में बच्चों हैं, ठीक है। स्केलेटल मसल्स आपके सिलेबस में हैं, तो ये स्केलेटल मसल्स वाला जो टॉपिक है वो आपको पढ़ना है। यहाँ पे थोड़ी कंफ्यूजन हो गई थी, ठीक है। तो ये जो स्केलेटल मसल्स है, आई बैंड, मैं एक बार क्लियर कर देना चाहती हूँ इस चैप्टर में कि जो लोकोमोशन एंड मूवमेंट है इसमें टाइप ऑफ मूवमेंट्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ मूवमेंट नहीं पढ़ना है। स्केलेटल सिस्टम, स्केलेटल सिस्टम जो है वो सिलेबस से हटाया गया है, स्केलेटल मसल्स नहीं हटाए गए हैं। स्केलेटल मसल्स पूरा पढ़ोगे, विसरल मसल्स पढ़ोगे, कार्डियक मसल्स पढ़ोगे अच्छे से। उसके बाद जो है आप लोग ये, ये सारा कुछ क्या है, ये जो आपके स्केलेटल मसल्स के बारे में है, एक्टिन, मायोसिन, ये सारा कुछ आप पढ़ोगे, बहुत अच्छे से पढ़ोगे, क्योंकि कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन भी आपको पढ़ना पड़ेगा, मैकेनिज्म ऑफ मसल्स कॉन्ट्रेक्शन भी आपको पढ़ना है। जो चीज़ आपको नहीं पढ़नी है ना, वो ये स्केलेटल सिस्टम है। स्केलेटल सिस्टम आपको नहीं पढ़ना है, स्केलेटल सिस्टम आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है। अगर बात की जाए चैप्टर नंबर ट्वेंटी फर्स्ट को लेकर, तो इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है वो मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ। तो ये neuron as a structural and functional neural system, ये सारा कुछ तो आपको पढ़ना है, बहुत अच्छे से पढ़ना है बल्कि, क्योंकि ये आपका इंपॉर्टेंट है। रेस्टिंग पोटेंशियल वगैरह आप लोग अच्छे से पढ़ लेंगे। वैसे इंपॉर्टेंट की वीडियो मैं ऑलरेडी मतलब डाल दूंगी अभी थोड़े एक दो दिनों के अंदर, तो वो आप लोग पढ़ लीजिएगा। और अभी मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि जो रिफ्लेक्स एक्शन है, जो reflex action and reflex arc वाला टॉपिक है, ये आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है, तो ये आपको नहीं पढ़ के जाना है। सेंसरी रिसेप्शन, परसेप्शन, ये सारा कुछ हटा दिया गया है, तो ये भी आपको नहीं पढ़ना है। साथ में जितने भी सेंस ऑर्गन्स थे, चाहे आई हो चाहे ईयर हो, ये आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। पार्ट्स ऑफ एन आई और ये जो पूरा का पूरा चल रहा था मैकेनिज्म ऑफ विजन, ये सब हटा दिया गया है। ईयर वीयर ये सारा कुछ हटा दिया गया है आपके सिलेबस से। तो ये आपके लिए काफ़ी खुशी की बात है, बिकॉज ईयर एंड आई बहुत कंफ्यूजिंग था, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग था, बच्चे रोते रहते थे कि कैसे याद करेंगे, तो अब आपके सिलेबस से रिमूव कर दिया गया है। वहीं अगर बात करें चैप्टर नंबर ट्वेंटी टू की, तो इसमें से कोई भी रिडक्शन नहीं है, सारे के सारे हार्मोन्स वगैरह सब कुछ आपको जो है पढ़ के जाने हैं अपने एग्जाम्स के लिए। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि चैप्टर में क्या-क्या रिडक्शन हुआ है। इस साल के लिए आपको बोर्ड बोर्ड एग्ज़ाम तो नहीं होने वाले हैं आपके, लेकिन आपका जो एग्ज़ाम होगा उसमें क्या-क्या चीज़ें जो हैं आपको नहीं करके जानी है। आई होप कि बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है फटाफट से वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा guys. Thank you guys, thanks for watching my video.